हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल life easy hai पे। इस वीडियो में हम बात करेंगे 7 best government jobs की, जिन्हें हम Graduation के बाद अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर आप हमारे इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन जरूर दबाइए ताकि आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। बात करें 7 नंबर की जॉब की तो ये है बैंक क्लर्क। इसको हमने दो पार्ट में डिवाइड किया है। फर्स्ट पार्ट है IBPS clerk. All over India जितने भी पब्लिक सेक्टर बैंक हैं आईबीपीएस लगभग सबके लिए हायरिंग करता है। बात करें क्लर्क का, बैंक क्लर्क का क्या काम होता है, तो हम देखते हैं कि फ्रंट डेस्क पे जितने भी स्टाफ बैठे होते हैं, चाहे वो आरटीजीएस बुकिंग हो या एनईएफटी की ट्रांजेक्शन करनी हो, तो बैंक क्लर्क ही होते हैं। या फिर कैश काउंटर पे जो स्टाफ बैठा होता है वो बैंक क्लर्क होता है। आईबीपीएस क्लर्क को अप्लाई करने के लिए एज लिमिट जो होती है वो 20 साल से लेकर 28 साल की है। Graduation डिग्री आपने किसी भी स्ट्रीम से की हो, रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से की हो, तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। कैश इन हैंड सैलरी जो इसमें होती है 25 से 30 हज़ार की होती है। आईबीपीएस क्लर्क का एग्जाम दो स्टेज में होता है, एक प्रीलिम और दूसरा मेन। दोस्तों बैंक क्लर्क जॉब का सेकंड पार्ट है SBI clerk. State Bank of India लगभग हर साल अपनी क्लर्क पोजीशन के लिए वैकेंसीज निकालता है। इसमें अप्लाई करने के लिए एज लिमिट है 20 साल से लेकर 28 साल। कोई भी ग्रेजुएट जिसने किसी भी स्ट्रीम से Graduation की हो वो उसको अप्लाई कर सकता है, बट इसमें बेसिक परसेंटेज का एक क्राइटेरिया है वो हमें फुलफिल करना पड़ेगा। बात करें इसमें सैलरी की तो कैश इन हैंड सैलरी इसमें लगभग 25 से लेकर 30 हज़ार की होती है। और ये एग्ज़ाम तीन पार्ट में होगा, पहला प्रीलिम, मेन और एक स्पेसिफिक लैंग्वेज, लोकल लैंग्वेज जो हमने सेलेक्ट किया उसका टेस्ट होगा। चलिए अब अपनी अगली जॉब के बारे में बात करते हैं। दोस्तों सिक्स्थ नंबर की जॉब है ssc cgl यानी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन का कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल एग्जाम। दोस्तों इस एग्जाम के थ्रू कई मिनिस्ट्रीज और डिपार्टमेंट में पोस्टिंग होती है। दोस्तों ssc cgl काफ़ी फेमस एग्जाम है और जहाँ तक बात करें इसमें एज लिमिट की, तो यहाँ पे एज लिमिट वेरी करती है डिपार्टमेंट टू डिपार्टमेंट और position to position. But basically इसमें दो कैटेगरी है एज लिमिट की, एक 18 साल से लेकर 30 साल और दूसरा 20 साल से लेकर 32 साल। यहाँ पे कोई भी ग्रेजुएट अप्लाई कर सकता है, चाहे उसने किसी भी स्ट्रीम से Graduation की हो। बात है जहाँ तक सैलरी की, तो स्टार्टिंग में cash in hand salary on an average चालीस हज़ार से लेकर सत्तर हज़ार पर मंथ होती है। यहाँ पे चार लेवल पे एग्जाम होते हैं, पहला टीयर 1, दूसरा टीयर 2, तीसरा टीयर 3 और चौथा टीयर 4। पहले दो टीयर जो दो बेस के एग्जाम है वो कंप्यूटर बेस्ड ऑनलाइन एग्जाम होंगे आपके। टीयर 3 ऑफलाइन सब्जेक्टिव एग्जाम होगा और टीयर 4 आपका स्किल टेस्ट होगा। चलिए अब बात करते हैं अपनी अगली जॉब के बारे में। दोस्तों फिफ्थ नंबर पे है पीएसयू जॉब्स। बात करें अगर इंडिया में टॉप कंपनीज की तो मैक्सिमम कंपनीज पीएसयू कंपनीज ही होंगी। उसमें PSU companies time to time अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग वैकेंसीज निकालती रहती हैं, चाहे वो ग्रेजुएट लेवल पे हो, चाहे वो टेक्नीशियन लेवल पे हो, चाहे वो हायर लेवल पे हो। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं Graduation लेवल की, तो हर पीएसयू Graduation लेवल पे वैकेंसीज निकालती है। और यहाँ पे एज लिमिट वेरी करती है कंपनी के अकॉर्डिंग और डेजिग्नेशन के अकॉर्डिंग। सैलरी भी ऑन एन एवरेज स्टार्टिंग में ग्रेजुएट लेवल को मिल जाती है तीस हज़ार से लेकर चालीस हज़ार in hand salary per month मिल जाती है। और यहाँ पे पूरा कॉर्पोरेट कल्चर होता है। अगर आपको कॉर्पोरेट कल्चर में काम करना, आपको सरकारी दफ्तर में काम नहीं करना है तो काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। ये कंपनी अपनी रिक्वायरमेंट के according time to time vacancies निकालती रहती हैं। बात करें यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस की तो यहाँ पे बेसिकली कॉमन देखा गया है कि एग्ज़ाम होता है और इंटरव्यू होता है और इसके बाद यहाँ पे सिलेक्शन हो जाता है और काफ़ी अच्छा करियर माना जाता है यहाँ पे। चलिए अब बात करते हैं अपनी अगली जॉब के बारे में। दोस्तों, चौथे नंबर पे है bank po की जॉब। बैंक क्लर्क की तरह इसको भी हमने दो पार्ट में डिवाइड किया है। पार्ट ए है IBPS PO. All over India में पब्लिक सेक्टर बैंक्स के लिए आईबीपीएस पीओ की वैकेंसी के लिए भर्तियां निकालता है। बात करें इसमें एज लिमिट की तो इसमें एज लिमिट है 20 साल से लेकर 30 साल। कोई भी ग्रेजुएट जिसने किसी भी डिसिप्लिन से Graduation की डिग्री पास की है, किसी भी स्ट्रीम से Graduation की है, वो इसको अप्लाई कर सकता है। बात करें इसमें आपको वर्किंग नॉलेज होनी चाहिए कंप्यूटर की और जो स्टेट की ऑफिशियल लैंग्वेज है उस पर आपकी अच्छी पकड़ होनी चाहिए। यहाँ पे जो स्टार्टिंग सैलरी है bank po की वो चालीस हज़ार per month cash in hand आपको मिल सकती है। दोस्तों, इसका सिलेक्शन प्रोसेस जो है वो तीन पार्ट में डिवाइड है। पहला प्रीलिम्स, दूसरा मेंस और तीसरा इंटरव्यू। दोस्तों, bank po का दूसरा पार्ट है SBI PO. SBI bank clerk की ही तरह पीओ पोस्ट के लिए भी वैकेंसीज निकालता है। इसमें जो एज लिमिट है वो 21 साल से लेकर 30 साल और कोई भी ग्रेजुएट जिसने किसी भी स्ट्रीम से Graduation की हो इसको अप्लाई कर सकता है। बात करें इसमें स्टार्टिंग सैलरी की तो कैश इन हैंड सैलरी आपकी पर मंथ 41,000 यानी इकतालीस हज़ार के आसपास हो सकती है। इसका भी सिलेक्शन जो है वो तीन पार्ट में डिवाइड है। पहला प्रीलिम्स एग्जाम्स, दूसरा मेन और तीसरा जीडी और इंटरव्यू। दोस्तों, इसका एग्जाम थोड़ा सा टफ होता है अगर हम इसको कंपेयर करें आईबीपीएस पीओ से या एसबीआई के अपने क्लर्क एग्जाम से। ये बात हो गई bank po की जॉब्स की। अब हम बात करते हैं अपनी अगली जॉब के बारे में। थर्ड नंबर की जॉब है आरबीआई ग्रेड बी ऑफिसर्स की job. Reserve bank of India अपनी जितनी भी ब्रांचेज उसकी देश में है उसके लिए ग्रेड बी ऑफिसर्स की रिक्रूटमेंट करता है। इसमें एज लिमिट है 21 से लेकर 30 साल की। कोई भी ग्रेजुएट जिसने 60% के साथ Graduation की हो प्लस 10 और ट्वेल्थ में उसके 60% आए हों वो इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकता है। यहाँ पे सैलरी कैश इन हैंड आपको स्टार्टिंग में 40,000 के आसपास मिल सकती है। ग्रेड बी ऑफिसर्स का सिलेक्शन दो पार्ट में डिवाइड है, एक उसका एग्जाम होगा, दूसरा उसका इंटरव्यू लिया जाएगा। ये बात हुई आरबीआई ग्रेड बी ऑफिसर्स की जॉब की। हम अपनी अगली जॉब के बारे में बात करते हैं। दोस्तों, सेकंड नंबर पे हमने रखा है डिफेंस सर्विसेज की जॉब्स को। अगर आप Graduation के बाद डिफेंस सर्विसेज में जाना चाहते हैं तो आप सीडीएस के थ्रू जा सकते हैं। सीडीएस का एग्जाम यूपीएससी साल में लगभग दो बार कराती है। जैसा एनडीए के एग्जाम यूपीएससी कराती थी, सेम वही यूपीएससी सीडीएस के एग्जाम कराती है। सीडीएस में अप्लाई करने के लिए चार ऑप्शन होते हैं। इन चारों ऑप्शन के अकॉर्डिंग ही इसमें एज लिमिट को डिसाइड किया जाता है। जैसे कि मिलिट्री अकेडमी और नवल अकेडमी को ज्वाइन करने के लिए एज लिमिट होती है 19 से लेकर 24 साल की। एयरफोर्स अकेडमी को ज्वाइन करने के लिए एज लिमिट होती है 20 साल से लेकर 24 साल की और ट्रेनिंग अकेडमी ज्वाइन करने के लिए एज लिमिट होती है 19 साल से लेकर 25 साल की। सीडीएस को सिर्फ अनमैरिड मेल candidate ही अप्लाई कर सकते हैं। वुमेन ट्रेनिंग अकेडमी का क्राइटेरिया थोड़ा सा अलग है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की अगर बात करें तो कोई भी ग्रेजुएट जिसने किसी भी स्ट्रीम से Graduation की हो वो मिलिट्री अकेडमी के लिए अप्लाई कर सकता है और एयरफोर्स और नेवी अकेडमी के लिए फिजिक्स और मैथमेटिक्स Graduation में होना कंपलसरी है।
सिलेक्शन प्रोसेस के यहाँ पे दो पार्ट हैं, पहला एग्जाम है, दूसरा इंटरव्यू। ट्रेनिंग पीरियड के दौरान जो बच्चे सेलेक्ट होके आए हैं उनको स्टाइपेंड दिया जाता है और आफ्टर कंप्लीशन ऑफ ट्रेनिंग जब इनको पोजीशन दी जाती है, जब इनकी पोस्टिंग होती है, तो काफ़ी अच्छी सैलरी इनको दी जाती है। यहाँ तक बात होगी हमारी सीडीएस की जॉब की। अब हम बात करते हैं अपनी लास्ट जॉब के बारे में। दोस्तों, हमारी लिस्ट में लास्ट और नंबर वन की जॉब है सिविल सर्विसेज की जॉब, यानी आईएएस और आईपीएस की जॉब। आईएएस और आईपीएस की जॉब से हर कोई प्रभावित है, इनके रुतबे से, इनकी पावर से। इसका जो सिलेक्शन होता है यूपीएससी के थ्रू होता है, यूपीएससी का एग्जाम क्लियर करना पड़ता है। इसमें बात करें एज लिमिट की तो एज लिमिट है 21 से लेकर 32 साल और इसमें रिजर्व कैटेगरीज के लिए काफ़ी छूट है। बात करें इसको कोई भी ग्रेजुएट अप्लाई कर सकता है, उसने चाहे किसी भी स्ट्रीम से Graduation की हो। खासकर इसमें जो आर्ट्स के बच्चे होते हैं वो काफ़ी अच्छा परफॉर्म करते हैं। बात करें इसमें सैलरी की तो सैलरी भी काफ़ी अच्छी होती है। स्टार्टिंग की सैलरी, इनकी बेसिक सैलरी छप्पन हज़ार होती है, प्लस जो अदर बेनिफिट्स होते हैं, अदर पर्क्स होते हैं, वो इनको मिलते हैं। इसका सिलेक्शन प्रोसेस तीन पार्ट में डिवाइड है। पहला प्रीलिम्स एग्जाम होगा, दूसरा मेन और तीसरा इंटरव्यू। दोस्तों, ये इंडिया में टॉप मोस्ट ब्यूरोक्रेट की जॉब है और ये सबसे best jobs मानी जाती है इंडिया में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हमने बात की उन 7 best government jobs की जिसे हम Graduation के बाद अप्लाई कर सकते हैं। तो आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन जरूर दबाइए ताकि आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।